Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं 2017 में आई हुई sci-fi movie GEOSTORM को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। इसकी IMDb rating 5.3 आउट ऑफ 10 है और ये रॉटन टोमेटो पे 17% फ्रेश है। मूवी की शुरुआत 2019 में होती है, जहाँ ग्लोबल वार्मिंग बुरी तरह से हो रही होती है और पूरे दुनिया का मौसम काफी ज्यादा खराब होता है। सारे दुनिया के नेशन साथ में आए हुए होते हैं इस चीज का सोल्यूशन निकालने के लिए, जो एक मौसम को कंट्रोल करने का सिस्टम होता है और इसका नाम डच बॉय है। डच बॉय सैटेलाइट्स को अलग अलग जगह पे डिप्लॉय करता है और हरिकेन्स को आने से रोकने में कामयाब भी हो जाता है शंघाई के ऊपर और पूरे दुनिया का मौसम इसकी वजह से स्टेबल हो पाता है। जेक लॉसन जो मेन आर्किटेक्ट होता है डच बॉय का, उसको कोर्ट में बुलाया जाता है टेस्टिफाई करने के लिए। सेनेटर थॉमस क्रॉस खासकर खुश नहीं होते हैं क्योंकि जेक ने बिना अप्रूवल के डच बॉय को शुरू कर दिया होता है। वो अपने केस को लेके अच्छे से आर्ग्यूमेंट्स भी नहीं दे रहा होता है और उल्टा सेनेटर से आर्ग्यूमेंट करने लग जाता है और जस्टिफाई करने लगता है कि डच बॉय सक्सेसफुल रहा है। उसका भाई मैक्स उसको चुप रहने के लिए बार बार बोल रहा होता है, मगर उसका भी कुछ खास फायदा हो नहीं रहा होता। मीटिंग खत्म होने के बाद मैक्स जेक को बोलता है कि उसको अब चूज करा गया है जेक का काम करने के लिए और वो रिग्रेट करते हुए अपने भाई को फायर कर देता है। तीन साल बाद एक सोल्जर की टीम अफगानिस्तान के थ्रू जा रही होती है और उनको एक विलेज मिलता है जो देख के लगता है कि पूरा फ्रीज हुआ पड़ा है और सारे जगह पे आइस और स्नो ढका हुआ होता है। उनको विलेज के सारे लोग एक जगह पे फ्रोजन भी मिलते हैं। ऊपर इंटरनेशनल क्लाइमेट स्पेस स्टेशन में एक इंजीनियर मकमूद लॉग डाटा निकालते हुए दिखाया जाता है अफगानिस्तान वाले इंसिडेंट को लेके, जो वो छुपा के निकाल रहा होता है। वो स्टेशन के थ्रू जा रहा होता है जब स्टेशन के विंडोज ब्लो आउट होने लग जाते हैं, जिसकी वजह से वो स्पेस में सक आउट हो जाता है। प्रेसिडेंट एंड्रू पामा इस चीज के बारे में उनको बताया जाता है और वो अपने कैबिनेट की एक मीटिंग बुलाते हैं। वो सारे कंक्लूड करते हैं कि उनमें से एक सैटेलाइट का ग्लिच हुआ होगा जो अफगानिस्तान के ऊपर होगा। उसके बाद पामा सजेस्ट करता है कि वो लोग किसी इंसान को ऊपर आईसीएसएस में भेजेंगे सिचुएशन को ठीक करने के लिए। लेनर्ड डेकम जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होते हैं वो मैक्स से बात करते हैं और बोलते हैं कि उसको जेक से बात करनी चाहिए वहां जाने के लिए, क्योंकि इससे बेटर डच बॉय को कोई भी नहीं जानता है। मगर मैक्स को लगता है कि जेक से पूछने का कोई फायदा नहीं होगा। उसके बाद मैक्स जेक के घर फ्लोरिडा में ड्राइव करते हुए जाता है, जहां उसको जेक की बेटी हैना मिलती है। जेक मैक्स को वहां देख के ऐसा खुश नहीं लग रहा होता है, मगर मैक्स अपने भाई को प्लीड करने लग जाता है कि वो उसकी मदद करे अफगानिस्तान वाले इंसिडेंट को इन्वेस्टिगेट करने में, क्योंकि उसको मालूम है कि अगर वो चीज सिचुएशन ठीक नहीं हुई तो और भी लोगों की जान खतरे में हो सकती है। नेक्स्ट सीन में हमको हांगकांग का दिखाया जाता है, जहां शहर में हीट वेव आ रहा है। एक आदमी चेंगलोंग नाम का, जो डच बॉय के हांगकांग वाले डिपार्टमेंट का हेड होता है, वो सामान खरीद के निकल रहा होता है जब वो गलती से एक कार्टन अंडों का गिरा देता है जमीन पे और उसके सरप्राइज में एक सड़क पे फ्राई होने लग जाते हैं।
अचानक जमीन पूरी तरह से रंबल होने लगती है और गैस की जो मेन पाइपलाइन है जमीन के नीचे वो फट जाती है। चेंग सिटी के थ्रू गाड़ी लेके निकल रहा होता है और भी सारे पाइपलाइन फटने लग जाते हैं, जिसके बाद एक अर्थक्वेक आ जाता है और शहर के कुछ हिस्से डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। वो किसी तरह से ब्रिज पे आता है जहां और भी लोग वहां खड़े होके शहर की हालत देख रहे होते हैं। जेक आईसीएसएस में जाने के लिए मान जाता है, जबकि उसको मालूम है कि उसको अपनी बेटी हैना को अकेले छोड़ना पड़ेगा। वो दोनों एक दूसरे को सैड होके बाय बोलते हैं और हैना अब अपनी माँ के साथ ही रहेगी। जब जेक आईसीएसएस में पहुंचता है तो वहाँ उसकी मुलाकात यूट फैसबाइंडर से होती है, जो स्टेशन की कमांडर होती हैं, और वो उसके क्रूज मेंबर्स डेकन, रे, इयन और अलेक्जेंडर से भी मिलता है। साथ में सारे मिलके हांगकांग वाले सैटेलाइट को देखने लगते हैं, मगर जो रोबोट आर्म उसको पकड़ा हुआ होता है वो मैल फंक्शन करने लग जाता है, जिसकी वजह से सारे मारे जा सकते हैं, जिसके बाद वो क्रैश हो जाता है, जिसकी वजह से सैटेलाइट खराब हो जाता है और अब उनके पास कोई भी डाटा नहीं बचा हुआ होता है काम करने के लिए। हांगकांग से चिंग मैक्स को कांटेक्ट करता है जब उसको मालूम चलता है कि वो सिस्टम में लॉगिन नहीं कर पा रहा है सैटेलाइट को एक्सेस करने के लिए। चेंग मैक्स को आगे वार्न भी करता है कि अगर ऐसा ही मौसम पैटर्न कंटिन्यू रहा तो GEOSTORM आ जाएगा और मौसम सारे जगह का एक साथ बुरी तरह से खराब हो जाएगा। उसके बाद चेंग किसी तरह से अपने ऑफिस से निकलता है जब उसको मालूम चलता है कि एक रिको नाम का आदमी अपने लोगों के साथ वहां पर आया है रेड करने के लिए। मैक्स अब डाना के पास जाता है जो साइबर सिक्योरिटी हैकर होती है और उसको मालूम चलता है कि मैक्स भी सैटेलाइट से एक्सेस गेन नहीं कर पा रहा है और इसका मतलब ये हुआ कि पूरा सिस्टम किसी और ने हैक करा हुआ है। इसके बाद जेक वीडियो सर्वेलेंस फुटेज देखता है उस इंसिडेंट का जिसमें मकमूद मारा गया था और मालूम चलता है कि पैनल में एक हार्ड ड्राइव फंसा हुआ है। वो उसको लेने के लिए बाहर जाता है मगर उसका स्पेस सूट मैल फंक्शन होने लग जाता है और वो किसी तरह से वापस आता है। वापस स्टेशन में आने के बाद वो यूट को दिखाता है कि वो हार्ड ड्राइव ले आया है, मगर वो बाकी वाले क्रू मेंबर को इस बारे में नहीं बताता क्योंकि उसको डर होता है कि उनमें से किसी ने जानबूझ के उसके साथ ऐसा करा होगा। वो और यूट बाद में ड्राइव को देखने की कोशिश करते हैं मगर वो लॉग एक्सेस नहीं कर पा रहे होते। जेक मैक्स को वीडियो कॉल करता है और कहानी सुनाता है तब की जब उनके फादर उनको फिशिंग के लिए ले गए थे। उसके बाद मैक्स इस वीडियो को डाना के पास लेके जाता है और बोलता है कि ये एक इनक्रिप्टेड मैसेज है जेक की तरफ से, क्योंकि उनके फादर ने उनको कभी फिशिंग कराने के लिए लेकर ही नहीं गए। मैक्स उनके फादर के पुराने फोन नंबर का इस्तेमाल करके डिक्रिप्ट करता है मैसेज को और उसको मालूम चलता है कि जेक को लगता है कि कोई व्हाइट हाउस में है इस सब चीज के पीछे। मैक्स चेंग को उसके बाद मिलने की कोशिश करता है मगर रिको उसके पीछे होता है और वो चेंग को आते हुए गाड़ी के सामने धक्का मार देता है। मैक्स भाग के मरते हुए चेंग के पास जाता है और चेंग बस उसको प्रोजेक्ट जूस के नाम बता पाता है और मारा जाता है। वो ये सारी बात डाना को जाके बोलता है और ये भी कि प्रोजेक्ट जूस मौसम को मैनिपुलेट करने के लिए GEOSTORM बेसिकली बुलाने के लिए यूज करा जाता है। आगे जेक और यूट को लॉग डाटा मिलता है लॉकर में, जिसमें मकमूद ने उसको रखा हुआ होता है, जो असल में डूसेट का लॉकर होता है। उसको शुरू में लगता है कि वो लोग उस पर शक कर रहे हैं और वो दोनों को गन पॉइंट पे रखता है, मगर बाद में वो लोग एक दूसरे की बात समझते हैं। उसके बाद उसके आगे मालूम चलता है कि एक वायरस फैलाया गया है जिससे आईसीएसएस के एम्प्लॉयज लॉग इन ना कर सकें। जेक वापस मैक्स को कांटेक्ट करता है बताने के लिए कि शायद पामा उस हैक के पीछे है। उनको GEOSTORM को रोकने के लिए पूरे सिस्टम को रिबूट करना पड़ेगा किल कोड्स की मदद से, जो असल में प्रेसिडेंट के पास है और वो बायोमेट्रिक है और उसके लिए उनके फिंगरप्रिंट्स की जरूरत पड़ेगी आई स्कैनर के साथ। मैक्स ये बात अपनी गर्लफ्रेंड सारा को बताता है जो सीक्रेट सर्विस एजेंट होती है, क्योंकि उसको उसकी जरूरत पड़ेगी पामा तक पहुंचने के लिए। मैक्स और सारा डेमोक्रेटिक नेशनल कन्वेंशन में जाते हैं जो ऑरलैंडो में हो रहा होता है। वहाँ मैक्स को मालूम चलता है कि एक बड़ा सा थंडरस्टॉर्म वहाँ आने वाला है। जब वो इसके बारे में डेकम को वार्न करके मदद मांगने की कोशिश करता है तो वो उल्टा मैक्स को एक कमरे में लेके जाके उसको गोली मारने की कोशिश करने लगता है, जिससे असली विलन कौन है उसका मालूम चल जाता है। मैक्स भाग के सैरा को ये बताता है और वो एक डाइवर्जन बनाती है जिससे कि बाकी सारे सीक्रेट सर्विस एजेंट्स को वहाँ से हटाया जा सके और वो पैमा को पकड़ती है। उसके बाद वो और मैक्स पैमा को कैब में लेकर वहाँ से निकल जाते हैं कि तभी स्टॉर्म हिट हो जाता है। वो लोग स्टेडियम से दूर जाते हैं कि तभी पूरा स्टेडियम बड़े से लाइटनिंग बोल्ट की वजह से उड़ जाता है। सैरा सिटी के थ्रू ड्राइव करती है जहाँ रिको और उसके आदमी उनके पीछे लगे हुए होते हैं। वो लोग एक ब्रिज के नीचे आते हैं और वो किसी तरह से रिको को स्टॉर्म के रास्ते में ढकेलने में कामयाब हो जाती है, जिसकी वजह से एक बोल्ट उनकी गाड़ी पे आता है और वो मारा जाता है। डेकम मैक्स को अपने एक आदमी के थ्रू मरवाने की कोशिश भी करता है और सैरा और पामर को आरपीजी के थ्रू। उनकी गाड़ी उड़ जाती है मगर वो दोनों गाड़ी के अंदर नहीं होते हैं। मैक्स और सैरा उस आदमी को पकड़ लेते हैं और डेकम को भी रोकते हैं जब तक पुलिस नहीं आती है अरेस्ट करने के लिए। पुलिस के साथ जाने से पहले डेकम बोलता है कि उसका प्लान था अमेरिका के एनिमीज को मार डालने का, जिससे यूएस पूरे दुनिया का चार्ज ले सके और वो प्रेसिडेंट होगा। आगे पूरा वायरस स्टेशन में हावी होने लग जाता है, जिससे कि उनका सेल्फ डिस्ट्रक्ट सीक्वेंस अपने आप शुरू हो जाता है। उसकी वजह से सैटेलाइट अपने आप चलने लगती है, जिसकी वजह से दुनिया के अलग अलग जगहों पे डेवास्टेटिंग वेदर्स हो जाते हैं, जैसे दुबई में सुनामी का आना, मॉस्को में हीट वेव का और मुंबई में टोर्नेडो का। लोग रास्ते में फ्रीज हो रहे होते हैं या फिर जिंदा जल रहे होते हैं या फिर टोर्नेडो में सक हो रहे होते हैं। उसके बाद GEOSTORM 90 मिनट से भी कम का काउंटडाउन दिखा रहा होता है और जेक को जल्दी ही मालूम चलता है कि डेकम ने उस वायरस को फैलाया है। वो उसको मारने जाता है और उसको मालूम चलता है कि उसको ऐसा करने के लिए ज्यादा पैसा मिल रहा था। उसके बाद डेकम गलती से खिड़की पे गोली चला देता है इसके पहले कि जेक वहां से जा सके। जैसे ही खिड़की ब्लो आउट होती है कि डेकम स्पेस में सक आउट हो जाता है। उसके बाद मैक्स और सैरा पैमा को लेके जाते हैं किल कोड्स को भेजने के लिए। जेक मैक्स को कांटेक्ट करके बोलता है कि किल कोड्स सिर्फ GEOSTORM को रोकेंगे, सेल्फ डिस्ट्रक्ट सीक्वेंस को नहीं। जेक अपने आप को मरने के लिए प्रिपेयर कर रहा होता है और डिस्पाइट मैक्स कोशिश कर रहा है उसकी मदद करने के लिए, फिर भी कुछ हो नहीं पा रहा होता। दोनों भाई एक दूसरे को एक दूसरे की तरफ अपना प्यार एक्नॉलेज करते हैं, जिसके बाद जेक भागते हुए मेन कंप्यूटर की तरफ जाता है किल कोड्स को डालने के लिए और यूट उसकी मदद करने के लिए पीछे ही रुकती है। कोड्स डालते ही वो लोग GEOSTORM को तो आने से रोक देते हैं, जिससे सारे जगह का खराब मौसम रुक जाता है। अब जैसे जैसे स्टेशन टूटने लगता है, जेक और यूट के पास में उनको एक पॉड मिलता है। स्टेशन पूरा खत्म ही हो जाता है और सबको लगता है कि जेक मारा गया है। हैना ये सब अपनी माँ के साथ देख के रोने लगती है।
मैक्स को तभी पास के शटल से अलर्ट वीडियो मिलता है कि एक पॉड मदद के लिए सिग्नल भेज रहा है और हर्नांडेज शटल को उड़ा रहा होता है और वो पॉड को पकड़ने के लिए रुक जाता है, जिससे जेक और यूट बच जाते हैं। वो लोग वापस आते हैं अर्थ पे और मैक्स और हैना अब रिलीव्ड होते हैं। छह महीने बाद जेक को उसकी उसकी पुरानी जॉब वापस मिल जाती है और अब वो नए डच बॉय के सिस्टम पे काम कर रहा होता है। वो मैक्स और हैना हमको फिशिंग करते हुए दिखाए जाते हैं, जो उन्होंने कभी बचपन में नहीं करा हुआ होता है, जिसके बाद वो लोग डिसाइड करते हैं कि ये बहुत ही ज्यादा बोरिंग है। जिसके बाद हमको हैना की वॉइस ओवर सुनाई देती है, जहां वो बोल रही होती है कि हम लोग अपने पास्ट को तो नहीं बदल सकते हैं, मगर अपना फ्यूचर बेटर जरूर कर सकते हैं, और मूवी खत्म हो जाती है। अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो then do like the video, share it with your friends and subscribe to my channel, and don't forget to follow me on Instagram. नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.